इस वीडियो में आपके लिए जो लेटेस्ट न्यूज अपडेट है वो एम्स की तरफ से है और जिनोंने एम्स के लिए अप्लिकेशन फॉर्म भरा था अगर उनसे कोई गलती हो गई तो वह करेक्शन विंडो सत्तरा से बाइस तारिक तक इसी मही ने खुली वी है तो आप किस चीज करेक्शन कर सकते हैं चलिए वज चृऽ करने पहले दिसे पर में एफ़ आप से रिकक्वेें करक्शन अगर चैनल पर नए है तो प्लीज इसे रेग्डेश के लिए सब्सक्रेब कर एकन बंधर और साती बेल आकन बही प्रैस कर दीजिए तो आज बात करते हैं कि किसी चीज में correction कर सकते हैं तो candidates can make correction in the uploaded image qualifying exam और personal details extra तो आप अपनी जो आपने image upload कर रखिये sign कर रखिये qualification exam और personal details इसे सब को correct कर सकते हैं आज यानि 70 तारिक से 22 तक और मैं आपको बता दूँ अगर आप correction नहीं करते हैं तो admit card आपको नहीं दिया जाएगा जिनके form accept होंगे उनको ही admit card दिया जाएगा तो make sure कि आपने सारी अगर अपने कोई गलती कर रहे तो सारी अपने कर लिए हो और आपका admit card मिले ताकि आप exam दे पाए तक आपका basic form basic form application form accept हो जाए तो आधर basic form में आपसे कोई भी दिख्कत होई थी तो आप correction कर सकते हैं मैं बताता हूं आप correction कैसे कैसे कर सकते हैं step by step सब सबसे पहले आप link को लिए official website मैं नीचे description में दे दूँँगा open the link in new window तो click on the application login देन उसके बाद अपने login credentials डालिए और submit के बटन पर क्लिक करिए और फिर जो भी correction आपको करने आप कर सकते हैं वापर इसका printout निकाल लिए जो तक आपके admit card release नहीं होते हैं थाकि आपके पास evidence रहे further reference के लिए तो वाइस इस वीडियो मैं आपको पता है कि आप कैसे कैसे कर सकते हैं वीडियो चलगी तो लाइक करिए और ऐसी regular updates के लिए हमारे channel शिवा learning जरू subscribe करिए मिलते हैं नहीं वीडियो में ऐसी नहीं नहीं जानके अरू के साथ तब तक के लिए नमस्कार